Hello everyone, welcome to competition career point. आज हम लोग BMT set 2 का 21 से 40 क्वेश्चन का सॉल्यूशन समझेंगे, जानेंगे अच्छे तरीके से। सेशन को शुरू करते हैं। 21 number question, the if two columns of determinants are identical. देखिए टू कॉलम्स हो या टू रो हो तो आपका आइडेंटिकल होगा, माने कि इसका वैल्यू क्या होने वाला है, आपका जीरो होगा। या इफ टू कॉलम्स पूछे या टू रो पूछे, इसका क्या होगा, डिटरमिनेंट वैल्यू जीरो हो जाएगा। 22 नंबर देखिए ये बहुत इजी क्वेश्चन है, ये इक्वल मैट्रिक्स का है। फर्स्ट को फर्स्ट से इक्वल कीजिए, सेकंड को सेकंड से, थर्ड को थर्ड से, फोर्थ को फोर्थ से। तो माने कि y के वैल्यू वन होने वाला है और x का वैल्यू फाइव होने वाला है। देखिए y के वैल्यू, x के वैल्यू फाइव और y के वैल्यू वन और z के वैल्यू टू, यानी कि ऑप्शन आपका ए सही होने वाला है। ओके, इक्वल करना आपको इक्वल मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, किसका है, इक्वल मैट्रिक्स का क्वेश्चन है, माने कि एलिमेंट को इक्वल कर देना है यहाँ पर। ओके, ट्रांसपोज देखिए, ट्रांसपोज क्या होता है, रो को कॉलम और कॉलम को रो। देखिए ये फर्स्ट रो है, उसको फर्स्ट कॉलम बना दीजिए, सेकंड रो को सेकंड कॉलम, तो क्या हो जाएगा, वन थ्री है रो में, इसको कॉलम बना दीजिए, देखिए वन थ्री आ गया, फिर टू फोर टू फोर, तो माने कि ऑप्शन आपका ए सही होने वाला है। ओके, ट्वेंटी फोर नंबर देखो, एक कुछ मैट्रिक्स दिए हुए हैं और उसको फाइव टाइम्स मैट्रिक्स से पूछ रहा है, मैंने सभी एलिमेंट को फाइव फाइव से मल्टीप्लाई करना है, जितने भी एलिमेंट है सभी को फाइव से, तो कितना होगा, टेन होगा, यहाँ पर फिफ्टीन हो जाएगा, यहाँ पर कितना होगा ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर थर्टी, फोर्टी, फोर्टी फाइव, ऑप्शन आपका डी सही होने वाला है। ओके, डी। देखिए नेक्स्ट देखिए twenty five number, if in a row matrix the number of row is कितना हो जाएगा, ऑप्शन ए वन हो जाएगा, सिंपल सा है। ट्वेंटी सिक्स नंबर, आपको कोई भी एक मैट्रिक्स दिया हुआ, फाइंड ए स्क्वायर, कहने का मतलब आपका ए का वैल्यू दिया हुआ है माइनस वन जीरो और जीरो वन दिया हुआ है। ओके, आपको क्या निकालना बताओ यहाँ पर, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर का मतलब ए इंटू ए कितना हो जाएगा, minus one zero zero one, क्या हो जाएगा minus one zero zero one. जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से तो क्या होगा, minus one minus one one हो जाएगा, जीरो जीरो क्या होगा प्लस जीरो हो जाएगा। फिर फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम माइनस जीरो हो जाएगा, यहाँ पर यहाँ पे भी जीरो हो जाएगा, जीरो से करेंगे तो जीरो आ जाएगा, वन से करेंगे यहाँ भी क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। फिर सेकेंड रो को सेकेंड कॉलम से करेंगे तो जीरो, यहाँ पर वन आ जाएगा, क्या हो जाएगा वन जीरो जीरो वन, यानी कि ऑप्शन आपका ए सही होने वाला है इस केस में। ट्वेंटी सेवन नंबर, इस दो मैट्रिक्स को माइनस करके पूछ रहा है कि माइनस करने के बाद क्या आएगा, सिंपल है। देखिए सबसे पहले देखो हम लोग सोल्व कैसे करेंगे, थ्री फोर और फोर फाइव है, पहले सबको सबको माइनस से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर देखो ये माइनस से क्या होगा प्लस होगा, ये प्लस से क्या होगा माइनस हो जाएगा, और यहाँ पर क्या होगा माइनस हो जाएगा, यहाँ क्या होगा प्लस हो जाएगा। अब सिंपल दोनों मैट्रिक्स को प्लस कर दीजिए, सिंपल सा three plus one four minus three, okay, फिर फोर माइनस टू, फिर क्या होगा फाइव प्लस थ्री कितना आ जाएगा बताओ, फोर आ जाएगा, वन आ जाएगा और यहाँ पर टू आ जाएगा, यहाँ पर एट आ जाएगा। देखो ऑप्शन आपका ए सही होने वाला है। Okay next twenty eight number, कोई मैट्रिक्स ए दिया हुआ बी मैट्रिक्स दोनों को ऐड करना बोला है, तो ए प्लस बी निकाल दीजिए सिंपल सा। अगर ए प्लस बी पूछा है मैट्रिक्स में तो क्या करिएगा, three one seven six plus four seven five two, simple plus कर दीजिए जैसे भी बताए थे। थ्री प्लस फोर कितना होगा, सेवन हो जाएगा, वन प्लस सेवन एट आ जाएगा, सेवन प्लस ट्वेल्व आ जाएगा और सिक्स प्लस टू एट आ जाएगा। ओके तो देखिए ऑप्शन आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर, देखो कोई भी एक सेट दिया हुआ है जिसमें वन टू थ्री फोर और फाइव दिया हुआ है, तो इसका करना मतलब है कि कौन सा करेक्ट है। देखिए ये वन बिलोंग्स टू ए, हाँ सही है ये, हाँ फोर बिलोंग्स टू, देखिए नहीं थ्री फोर, थ्री फोर होना चाहिए था यहाँ पर। देखिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ बेसिक देखिएगा, देखिए वन बिलोंग्स टू ए सही है और टू बिलोंग्स टू ए सही है, three four belongs to A, A सही है, फाइव बिलोंग्स टू ए सही है। देखिए इस टाइप का कोई मिलेगा सही है, देखिए ये सही है, ये रॉन्ग है, ये भी रॉन्ग है, क्योंकि थ्री देखो फोर और फाइव, फोर को फोर यहाँ पर देखो फोर यहाँ इस, ऐसे लिखना लिखा हुआ चाहिए। Okay five not not belong not belongs to कर दिया, गलत है। वन टू नहीं, वन टू में ब्रैकेट लगा हुआ नहीं था, तो ब्रैकेट नहीं है तो अपने की आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा इस केस में। ओके बिलोंग्स टू बोलते हैं इसको, बिलोंग्स टू, इसको नॉट बिलोंग्स टू बोलते हैं इसको। तो देखिए कौन कौन बिलोंग्स टू है, और भी हो सकता है बहुत सारा आपको निकाल सकते हैं, सेट बना सकते हैं subset. Thirty number, which is null set in the following. Null set किसको बोलते हैं, किसको नल, फाइव को बोलते हैं, नल सेट बोलते हैं, फाइव का बोलते हैं नल सेट। थर्टी वन ये भी सेम देखो ए और बी दिया हुआ, माने कि ए इक्वल टू देखो सेट दिया हुआ ए और बी। अब बता रहा है कौन सा करेक्ट है, देखो देखो इस सेट में जीरो तो है नहीं, ये ऑप्शन इसी कट जाएगा। हाँ ये ट्रू है और ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है, लेकिन नोट सबसेट, सबसेट कौन सा नहीं है, ये सबसेट है, सबसेट है, सबसेट है, तो यानी कि ऑप्शन ए सबसेट नहीं है। थर्टी टू नंबर, ये एन का वैल्यू ये दिया, एन नंबर ऑफ मैंने कि सेट, मैंने कि नंबर ए, ए सेट का दिया हुआ है, बी सेट का दिया हुआ और ये यूनियन बी दिया हुआ है। तो आपको सिंपल सा आपको ए इंटरसेक्शन बी पूछा है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, देखिए A union B equal to जो होता है N A plus N B minus A intersection B. Okay इसका वैल्यू देखो कितना दिया है यहाँ पर आपका फिफ्टीन दिया हुआ है, इसका वैल्यू टेन दिया हुआ है, इसका प्लस सेवन दिया हुआ है, आपका इसका वैल्यू फाइंड करना है। सिंपल है, आ, कितना होगा ये माइनस जाकर प्लस हो जाएगा, तो एन इंटरसेक्शन बी कितना होगा सेवनटीन माइनस फिफ्टीन कर देंगे तो कितना आ जाएगा टू, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। बहुत आसान है, फार्मूला बेस पर था।
Thirty three number, in a group of twenty six percent eight percent take tea instead of coffee and sixty percent take tea and how many person take only coffee not taking tea, माने कि ओनली कॉफ़ी की निकालना है आपके पास। सबसे पहले मैं बता दे रहा हूँ यहाँ पर कि इसको देखिए दो टाइप से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए एन, पहले हम इसको मान लेते हैं कि जो टी जो है टी इन, देखिए eight percent take tea instead coffee, okay. आपको कहने का मतलब क्या है कि take tea instead of coffee, माने कि ओनली टी के बारे में बात कर रहे हैं हम, टी मीन्स माने कि टी के बारे में कितना दिया एट, और कॉफ़ी वाला के कॉफ़ी को मैं मान लेता हूँ, कॉफ़ी वाला को बताओ सी, तो कितना देखो सिक्सटीन परसेंट टेक टी, माने कि यहाँ पर टी का ही दिया हुआ है, ओके, ये टी का ही दिया हुआ है, कितना टोटल टी, माने कि टोटल जो टी पीने वाले हैं उसको सिक्सटीन लोग हैं, और यहाँ से पूछा जा रहा है आपको और टोटल दिया हुआ है, माने कि सिक्सटी ट्वेंटी सिक्स परसेंट जो हैं वो कॉफ़ी भी पीते हैं और टी भी पीते हैं, माने कि टी और कॉफ़ी कितना दिया है बताओ, टी और कॉफ़ी कितना है ट्वेंटी सिक्स परसेंट। तो आपको यहाँ से बताना है कि आपको ओनली कॉफ़ी पूछ रहा है, क्या कि देखिए ना, take only coffee not taking tea, माने कि ओनली कॉफ़ी, कॉफ़ी पूछ रहा है, माने इसका वैल्यू पूछ रहा है। तो सिंपल सा बता रहा हूँ, दो मेथड बताऊंगा, एक वेन डायग्राम बताऊंगा, एक फार्मूला। देखिए यहाँ पर जब फार्मूला लगाइएगा, T union coffee equal to N T plus N C minus N T intersection C लगा सकते हैं यहाँ पर। तो जब इसका वैल्यू देखिए, जब इसको माइनस कर दीजिएगा, मुझे पूछा है खाली कॉफ़ी, ओनली कॉफ़ी, तो इसमें से हम लोग को टी को माइनस कर देंगे, तो मैंने कहा हमको इसका वैल्यू निकालना है, सॉरी इसका, इसका, इसका जो मतलब होता है ना ओनली, यहाँ पर जो लिख दे रहा हूँ T union C equal to N T plus ये क्या होगा, ये जो होगा यहाँ पर एन ओनली कॉफ़ी हो जाएगा। इसका वैल्यू देखिए कितना दिया, इसका वैल्यू ट्वेंटी सिक्स दिया हुआ और एन का कितना दिया, यानी कि टी, टी पीने वाला सिक्सटीन दिया हुआ है, तो N only coffee, only coffee हो जाए तो क्या हो जाए, प्लस जाएगा माइनस हो जाएगा तो कितना होगा टेन हो जाएगा। जो ओनली कॉफ़ी पीने वाला कितने आ जाएंगे बताओ, टेन हो जाएंगे, कितने हो जाएंगे, तो ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और देखिए एक मिनट और है वेन डायग्राम, आप देख सकते हो यहाँ वेन डायग्राम से समझ लीजिए इसको। देखिए ये दो हैं, एक आपको देखिए ये कॉफ़ी है, ये आप, आ, ये टी है। देखिए ओनली टी जो पी रहे हैं कितने, ओनली टी, देखो ये ओनली टी होता है, ये जो है ना ओनली टी है ये, इसमें कितने लोग, एट लोग हैं, ओके। और ये टोटल, टोटल जो टी पीने वाले हैं वो कितने हैं बताओ, सिक्सटीन है। तो सिक्सटीन में से ओनली टी, तो और जो एट लोग और होंगे वो क्या होंगे, दोनों पियेंगे। और टोटल ट्वेंटी सिक्स दिया हुआ है, ट्वेंटी सिक्स में आपको, अ, दोनों यानी कॉफ़ी और टी कितने हो जाएंगे ट्वेंटी सिक्स में, अगर ये सिक्सटीन है तो क्या होता है टेन हो जाएंगे। अब यही टेन आपसे पूछा था यहाँ पर वेन डायग्राम, ओनली ये इसको बोलते हैं ओनली कॉफ़ी, तो ये टेन हो जाता है आंसर यहाँ पर।
देखिए आपको एच सी एफ पूछा जाएगा, आप सिंपल से एच सी एफ भी निकाल सकते हैं, जैसे आप सेवन एट नाइन क्लास पढ़े होंगे वो सब निकाल सकते हैं। यहाँ पर यूजिंग सेट बोला था, मैं सेट का मेथड बताता हूँ। एटीन का जो फैक्टर जो होता है एटीन का क्या होता है, वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, सिक्स होता है, नाइन होता है और एटीन होता है। और एट अभी ट्वेंटी फोर का जो फैक्टर निकालिएगा, वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है और सिक्स होता है, एट होता है, ट्वेल्व होता है और ट्वेंटी फोर होता है। ओके, और इसका थर्टी का जब निकालिएगा तो वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फाइव, फाइव होता है, सिक्स होता है और टेन होता है, फिफ्टीन होता है और थर्टी होता है। अब इसमें सब में तीनों में देखिए, इसको सेट ए मान लीजिए, सेट बी मान लीजिए, इसको सेट सी मान लीजिए। जब तीनों में आप कॉमन निकालोगे, तीनों में जो कॉमन होगा, तीनों में जो कॉमन होगा क्या हो जाएगा बताइए, तीनों में क्या कॉमन हो जाएंगे सेट में बताओ, वन टू थ्री और देखिए वन टू थ्री सभी और सिक्स सिक्स सभी में आ रहे हैं। ओके, तीस सिक्स हो रहे हैं और ओके क्या आएगा वन टू थ्री, तो इसमें से जो ग्रेटेस्ट होगा एच सी एफ जो होगा, H C F equal to greatest digit जो होगा इसमें से greatest, greatest digit in A B C क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन यहाँ पर गलत दिया हुआ है, आप ऑप्शन यहाँ पर इसको फिफ्टीन को काट के यहाँ पर कर लीजिए सिक्स कर लीजिए, तो ऑप्शन आपका सी सही हो जाएगा इस केस में। ओके, तो next thirty five number, the number of non empty set. देखिए एम्प्टी सेट और नॉन एम्प्टी सेट, तो और यहाँ पर कितना सेट में वन टू थ्री फोर दिया हुआ है, तो इसका जो नंबर ऑफ निकालने के लिए फॉर्मूला बताता हूँ। नॉन एम्प्टी सेट क्या होता है, टू के पावर एन माइनस वन हो जाता है। अगर देखिए टोटल सेट पूछता तो ये माइनस नहीं करेंगे, टू पावर एन हो जाएगा। ओके, टू का पावर कितना होगा, one two three four, four minus one कितना हो जाएगा, टू पावर फोर सिक्सटीन, और उसको माइनस करेंगे तो फिफ्टीन, मैंने कहा ऑप्शन बी सही हो जाएगा इस केस में। ओके, नेक्स्ट थर्टी सिक्स नंबर, अब देखिए ए सेट दिया, बी सेट दिया और दोनों में इंटरसेक्शन निकालने के लिए बोल रहा है। इंटरसेक्शन इसको बोलते हैं इंटरसेक्शन। क्या हो जाएगा दोनों में, देखिए कॉमन क्या, इस सेट में, सेट में क्या कॉमन है आपको देखो, दोनों में बी दे दिख रहा है और दोनों में डी दिख रहा है, उसके अलावा कुछ नहीं, तो बी और डी, तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा इस केस में। How many words can be formed with the letters of word Sunday at taken at a two time. Okay, तो ये नंबर ऑफ जो निकालने का है, नंबर ऑफ वे निकाल सकते हैं, कितना तरह से लिख सकते हैं। देखिए पहले one two three four five six कितना टू फोर सिक्स, सिक्स का फैक्टोरियल कर देंगे और taken at two at a time बोला है, मैंने टू फैक्टोरियल उसको डिवाइड कर दीजिएगा, ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं इसको, क्या हो जाएगा सिक्स का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा बताओ, six into five into four into three into two into one, two का फैक्टोरियल का two into one, two two cancel, कितना हो जाएगा thirty, thirty into four one twenty, यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ पर ऐसा कीजिए आप लोग कि नंबर ऑफ ये है ना, देखिए देखिए कितना टोटल लेटर कितना one two three four five six है, सिक्स, और यहाँ पर कितना taken at two time six P two, तो सिक्स पी टू कितना होगा, सिक्स का फैक्टोरियल और सिक्स में से टू गया फोर का फैक्टोरियल कितना होगा सिक्स फाइव और फोर का फैक्टोरियल, अब ये फोर का फैक्टोरियल क्या हो जाएगा कैंसिल, कितना होगा थर्टी वे से हम लोग कर सकते हैं, ऑप्शन डी सही हो जाएगा इस केस में। थर्टी एट नंबर बहुत आसान है, जीपी का क्वेश्चन है, देख लीजिए। ए, ए प्लस, देखिए तीन नंबर है, फिर ज्योमेट्रिक में लगा देंगे, ए है, ए प्लस वन है, यहाँ पर ए प्लस थ्री है, ओके। तो इसको बोलते हैं कैपिटल ए मान लेते हैं, इसको जी एम मान लेते हैं, इसको क्या मान लें बी मान लेते हैं। तो जी एम इक्वल टू क्या होता है बताओ, रूट ए इंटू बी होता है। जी एम का वैल्यू देखो क्या, ए प्लस वन दिया हुआ है और यहाँ पर रूट के अंदर A into A plus three दिया हुआ है, रूट जाके क्या होगा स्क्वायर हो जाएगा, ओके, तो ए स्क्वायर प्लस थ्री आ जाएगा। यहाँ सॉल्व करेंगे तो A square plus two A plus one equal to A square plus three A, देखो प्लस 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 जाके माइनस हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा two A minus three A minus two A equal to one, तो ए का वैल्यू कितना आ जाएगा वन आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी सही हो जाएगा। Thirty nine number, on a new year day every student in a class sends a card to every other students, the postman delivery six hundred, six hundred cards, तो हाउ मेनी स्टूडेंट। देखिए आप मान लीजिए कि नंबर ऑफ जो कार्ड्स जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट मान लीजिए, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो हैं इन ए क्लास, इसको मैं मान लेता हूँ एक्स, ओके। अब each students give the card, give given to the card, okay. तो उसमें देखिए एक जो टोटल एक्स स्टूडेंट है तो उसमें तो अपने आप को कार्ड नहीं देगा ना, तो एक उसमें कम हो जाएगा, तो एक्स माइनस वन कार्ड सभी को इतना सबको देगा। तो टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स कितना हो जाएँगे, टोटल नंबर ऑफ कार्ड्स जो हो जाएँगे ना, क्या हो जाएँगे बताओ, एक्स इंटू, देखो एक स्टूडेंट का कितना, ईच स्टूडेंट का कितना एक्स माइनस वन, तो एक्स का कितना हो जाएगा टोटल एक्स माइनस वन हो जाएगा। हाँ, अब यही तो इसका वैल्यू दिया हुआ ना क्वेश्चन में, सिक्स हंड्रेड टोटल कार्ड्स दिए हुए हैं, तो कितना हो जाएगा X square minus two X equal to six hundred. जब इसको सॉल्व कीजिएगा, जब इसको सॉल्व कीजिएगा सिक्स हंड्रेड को फैक्टराइजेशन कीजिएगा तो कितना आएगा वन फिफ्टी सेवेंटी फाइव, थ्री से ट्वेंटी फाइव, हाँ ठीक आ गया, x square minus twenty five x plus twenty four x minus six hundred equal to zero. तो एक्स माइनस कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फोर कॉमन लीजिएगा यहाँ पर, तो x minus twenty five equal to zero. क्या हो जाएगा एक्स माइनस ट्वेंटी फाइव और x plus twenty four equal to zero. तो आप बता सकते हो कि ये वैल्यू इसके जीरो और x plus twenty four equal to zero. अब एक्स का वैल्यू कितना आ गया ट्वेंटी फाइव और ये प्लस जाके क्या होगा माइनस, तो ये आंसर नहीं होगा, ऑप्शन मैंने कि ट्वेंटी फाइव वाला होगा। कितना हो जाएगा यहाँ पर जो ऑप्शन लिखा हुआ चाहिए, ऑप्शन हो गया यहाँ पर, ओके हाँ ऑप्शन आपका बी यहाँ पर दिया हुआ है, तो बी को ऑप्शन कैच कर लीजिएगा। ओके नेक्स्ट, हाँ देखिए आपको थर्ड टर्म जीपी में दिया हुआ, थर्ड टर्म माने कि ए थर्ड का वैल्यू दिया हुआ कितना फोर दिया हुआ। ए थर्ड कैसे लिखते हैं, A R two equal to four ये दिया हुआ है। ओके अब आपसे the product of first five term माने कि ए इंटू सेकेंड टर्म फिर third term into third term okay into fifth, देखो one two three four fifth सबको प्लस करेंगे तो कितना ए का पावर कितना होगा फाइव हो जाएगा, आर का पावर कितना हो जाएगा seven to nine one ten आ जाएगा। ओके कितना आ जाएगा टेन। जब इसमें से कॉमन निकालिएगा ए आर टू हो जाएगा पावर फाइव, इसका वैल्यू देखिए कितना दिया फोर, फोर का पावर फाइव कीजिएगा तो क्या होगा टू पावर टू यानी टू इंटू फाइव, टू का पावर टेन, टू का पावर टेन जो होता है वैल्यू आपको याद होना चाहिए वन जीरो टू फोर, माने कि ऑप्शन डी सही हो जाएगा। देखिए आप लोग का पूरा का सेट वन का कंप्लीट करवा दिया हूँ, वन से लेके फोर्टी, आई ट्वेंटी वन से फोर्टी था सोल्यूशन। आप अच्छे से समझिए, एग्जाम में अच्छे से तैयारी कीजिए। अगर कोई भी डाउट है तो आप बताइए, और उसके बाद कोई भी टॉपिक में प्रॉब्लम है तो टॉपिक का नाम बताइए कमेंट सेक्शन में, तो मैं ज़रूर उसको सोल्यूशन कराने की कोशिश करूँगा। Thank you so much for watching my video.